Hello Friends, Apna kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत ही टेस्टी फिश करी बनाने का एकदम नया, अलग और बहुत ही आसान तरीका शेयर करने वाली हूँ, जो आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए मैं यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम रोहू Fish ली हूँ। Fish को मैंने अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। Fish को धुलने के बाद जो भी इनमें एक्स्ट्रा पानी आता है ना, मैं बर्तन को थोड़ा टेढ़ा कर दी थी ताकि पानी साइड में आ जाए, सारा पानी हटा दी हूँ। Fish बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। तो चलिए Fish को एक बड़ा सा बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे, क्योंकि Fish को हम मैरिनेट करेंगे। इसमें डालेंगे दो चम्मच बेसन। तो मैं यहाँ पे छोटे चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ, तो दो चम्मच बेसन का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप बड़ा चम्मच ले रहे हैं तो एक बड़ा चम्मच बेसन डालिएगा। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और आधा चम्मच नमक या फिर मछली के हिसाब से नमक। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे हाथों के हेल्प से हर एक मछली के पीसेज पर मसालों को अच्छे से लगा लेंगे ताकि इन पर बढ़िया से मसालों की कोटिंग हो जाए। तो इसमें पानी वगैरह डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अदरक लहसुन के मॉइस्चर से ही बहुत ही बढ़िया से कोट हो जाते हैं। तो बस ऐसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसालों को लगाएंगे, ऐसे मलते हुए, ताकि हर एक मछली के पीसेस पर मसाले अच्छे से लग जाएं। ये देखिए, तो इसमें बिल्कुल भी पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो लीजिए फ्रेंड्स, सभी मसालों को अच्छे से लगा लिए हर एक मछली के पीसेस पर। अब हम इनको ढक करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। तो जब तक Fish मैरिनेट हो रहे हैं तब तक चलिए हम बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए एक मिक्सर जार में डालेंगे छः से सात काजू, दो चम्मच नारियल का बुरादा। ये मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाते हैं। आप चाहे तो इसकी जगह पर फ्रेश ताज़ा नारियल भी ले सकते हैं, उसके ऊपर का ब्लैक वाला पार्ट हटा करके। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इनको पीस लेंगे और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा काजू और नारियल का एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार है। तो इसको हम एक छोटा सा बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इसको साइड में रखेंगे अभी और इसी ग्राइंडर जार में डालेंगे एक टमाटर। तो मैं यहाँ पे एक बड़े साइज़ का टमाटर ली हूँ, इसको पहले रफली चॉप कर लेंगे और इसमें ऐड कर लेंगे। अब हम इसको भी बिना पानी डाले ही पीस करके एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, टमाटर का भी हमारा एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार है। तो चलिए अभी इनको साइड में रखते हैं। इधर Fish को रखे हुए मुझे पंद्रह से बीस मिनट हो गया मैरिनेशन के लिए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसाले बहुत ही बढ़िया से चिपके हुए हैं हर एक Fish के ऊपर। तो ऐसा तभी होगा जब मछली को अच्छे से धुल करके सारा पानी हटा लीजिएगा, मतलब इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। अगर थोड़ा बहुत भी पानी रहेगा ना तो मसाले अच्छे से हर एक Fish के ऊपर चिपकेंगे नहीं ऐसे, तो इसलिए बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। तो फ्राई करने के पहले एक बार इनको अच्छे से ऐसे मिला लीजिए, उसके बाद इनको फ्राई करेंगे। तो चलिए चलते हैं इनको फ्राई करने के प्रोसेस में।
अब चूल्हे पर चढ़ा देंगे कढ़ाई। गैस ऑन करके इसमें डालेंगे चार बड़ा चम्मच तेल। मैं सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। तेल को पहले हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे मैरिनेट किए हुए मछली के पीसेज। तो एक बार में जितना आए उतना ही डालिएगा, कुछ स्पेस खाली रखें ताकि दूसरी तरफ मछली पलटने में हमें सुविधा होगी। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर एक तरफ से इनको तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ से मछली बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गई है। देखिए, अब हम इनको ऐसे दूसरी तरफ पलट देंगे। अब हम इनको दूसरी तरफ से भी गोल्डन ब्राउन होने तक मीडियम फ्लेम पर ही अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ से मछली बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गई है। ये देखिए, मैं दोनों तरफ आपको अच्छे से पलट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं ना, तो हमारी मछली बहुत ही बढ़िया से फ्राई हो गई है दोनों तरफ से। तो चलिए अब हम इनको निकाल लेंगे। तो ऐसे साइड में लाकर कुछ सेकंड तक रोकेंगे ताकि जो भी इनमें एक्स्ट्रा तेल आया हो वो निकल करके कढ़ाई में ही रह जाए। इसी तरीके से दो से तीन बार में सारे Fish को फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, सभी Fish को मैंने फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। देखने में भी बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है, है ना। तो आप चाहें तो ऐसे Fish फ्राई भी बनाकर खा सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगते हैं। लेकिन हम इनका करी बनाएंगे, तो चलिए करी की तैयारी करते हैं। अब जिस तेल में हम लोग Fish को फ्राई किए हैं ना, इसी तेल में डालेंगे आधा चम्मच पाँच फोरन, यानी कि पाँच साबुत मसालों का मिक्सचर। इसमें मेथी, कलौंजी, अजवाइन, जीरा और सौंफ रहता है। ये किसी भी ग्रोसरी शॉप पे बहुत ही इजीली मिल जाता है। इसको डालने से फिश करी का बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। जैसे ही पाँच फोरन हल्का सा फ्राई हो जाएगा, इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। गैस का फ्लेम इस टाइम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। फ्राई करते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे ताकि प्याज चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। आप देख सकते हैं इनका कलर पूरी तरह से चेंज हो गया है। देखिए, तो बस प्याज को हमें इतना ही फ्राई करना है, इससे ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू लो रखेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर अदरक लहसुन के पेस्ट को दो मिनट तक भून लेंगे ताकि जो इनका कच्चापन है ना वो निकल जाए। भूनते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे ताकि ये तले में नीचे चिपके ना। तो दो मिनट हो गए मुझे अदरक लहसुन के पेस्ट को भूनते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर, और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छे से भून गए हैं। देखिए, इनका कच्चापन पूरी तरह से निकल गया है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट जो हम लोग पीस करके रखे थे और इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो ही रखेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर टमाटर के पेस्ट को भी दो मिनट तक भून लेंगे ताकि इनका भी कच्चापन निकल जाए।
तो दो मिनट हो गए मुझे टमाटर के पेस्ट को भी भूनते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इनमें से तेल सेपरेट होने लगे हैं और टमाटर के पेस्ट भी बहुत ही बढ़िया से भुन गए हैं। इनका भी कच्चापन ये देखिए पूरी तरह से निकल गया है। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे ड्राई मसाले, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, जितना आपको तीखा पसंद हो कम या ज़्यादा। और नमक यहाँ पे ध्यान से डालिएगा, क्योंकि हम लोग फ़िश को मैरिनेट करते समय भी नमक डालें हैं, तो इसलिए नमक ध्यान से डालें। अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर मसालों को बार बार चलाते हुए दो मिनट तक भूनेंगे। तो दो मिनट हो गए मुझे मसालों को भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मसाले बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। तो ड्राई मसालों को भुनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बहुत जल्दी भुन जाते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही गरम मसाला को अच्छे से मसालों के साथ मिला लेंगे, तब हम इसमें डाल देंगे पीसा हुआ काजू और नारियल का पेस्ट। बॉल में थोड़ा सा पानी डाल करके क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे, इनको वेस्ट नहीं करेंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो ही पे रखेंगे। अब हम इनको ढक करके लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। बीच बीच में ढक्कन हटा करके चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे ताकि चारों तरफ़ अच्छे से कुक हो और नीचे से एक ही तरफ़ जले नहीं। तो तीन से चार मिनट हो गए मुझे इनको ढक करके पकाते हुए और आप देख सकते हैं फिर मसालों से तेल सेपरेट होने लगे हैं और मसाले खूब अच्छे से कुक हो गए हैं। ये देखिए कितने बढ़िया दानेदार दिख रहे हैं, है ना? और इनमें से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगी है। तो मसाले जब अच्छे से कुक हो जाते हैं ना तो बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगती है। तब समझ जाइए मसाले बहुत ही बढ़िया से कुक हो गए हैं। तब हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो मैं यहाँ पे एक कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं जितना आपको ग्रेवी रखना हो, कम या ज़्यादा। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम हाई करके ग्रेवी में उबाल आने तक वेट करेंगे। ग्रेवी में उबाल आते ही फ्राई की हुई मछली के पीसेस डाल देंगे और अच्छे से ग्रेवी में डुबा देंगे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर इनको ढक करके तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। तीन से चार मिनट हो गए मुझे इनको मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सुपर डिलीशियस फिश करी बन के रेडी है एकदम नए तरीके से, नए टेस्ट में। ये देखिए, देख रहे हैं ना? और ये देखिए करी देखिए कितनी परफेक्ट और बहुत ही स्मूथ बनी है। तो हमारी सुपर डिलीशियस फिश करी बन के रेडी है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और ऐसे हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे, नहीं तो फ़िश के पीसेस टूटने लगेंगे। तो इस तरीके से एक बार फिश करी ज़रूर बना करके देखिएगा फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको और आपकी फैमिली को बहुत ही पसंद आएगी। हरा धनिया मिलाने के बाद अब हम इनको ढक करके दो से तीन मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि हरा धनिया का फ्लेवर इसमें अच्छे से चला जाए। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे।
तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी सुपर डिलीशियस फिश करी एकदम नए तरीके से, नए टेस्ट में। देखिए ना, बनाने का तरीका कितना आसान है और खाने में ये सुपर डिलीशियस लगते हैं। तो इस तरीके से एक बार फिश करी ज़रूर बना करके देखिएगा फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको और आपकी फैमिली को बहुत ही पसंद आएगी। और जिनको भी इस तरीके से एक बार फिश करी बनाकर खिला देंगे ना, सब लोग तारीफ करते नहीं थकेंगे और उंगलियां चाट चाट करके खाएंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक करें, अपने ढेर सारे दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।